वो कहते है ना ससूर जी कि अंधा इंसान एक आख मांगता है और भगवान दो आखे देते हैं वैसे ही हुआ है मतलब? मतलब युवराज जी को सजा होगी उन्हें जिन्दगी बर याद रहेगा ऐसा सबक मिलेगा कौन सिखाएगा उन्हें सबक? बड़ी महराणी जी माताश्री कल फैसला करते वक्त हमारे पास पुत्र की नजरों से नहीं बल्कि एक आरोपी के नजर ये से देखने की शक्ती श्री जग्दीश्वर दे आपको यूरागी गोदावरी को जान से मार दिया है क्या? जी, जान से मार के उसे गायब भी कर दिया गया है ये भगवान हमारे हाथों बहुत बड़ा पाप हुआ है दामा जी, ये केदार जी किसी से टरता नहीं है अब मेरे लिए चारों रास देखा नई, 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 चारों नहीं योवराज, अब ये केदार जी के लिए बारा रास्ते खुल जाते है सच कहें तो आज का दिन आना ही नहीं चाहिए था लेकिन आ गया है, अब आपकी जिम्मेदारी है आपको रखनी है राइगड की इज़त आपके हातों में है राइगड की शान महाजग दंबे, अब सब आपके हातों में है ये सारी महनत, ओहदा, पिताश्री का है उनका दर्जा कम मत होने देना जागिए महाजग दंबे, साफधान हो जाएए आप ये सु निकल रहे है जाना तो पड़ेगा ही युव्राज आप क्या कर रहे ही फर्याद की माभवानी से फर्याद नहीं, धमकाया है हमने कहा देखिए हमारे सौ भागे की रक्षा कीजे हमारे युव्राज की पीछे हमेशा खड़ी रहे मदद कीजे उनकी फिर माभवानी आएंगी क्या हाँ, हमें पूरा विश्वास है तो फिर हमारी चिंता खत्म हो गई निकलते हैं तरबार शुर होने का समय हो गया हम भी चलते हैं येशू की हैसियत से या कुलमुक्तियार की हैसियत से येशू रानी बन के फिर भी शिक के कट्यार को साथ मैं रखना ही पड़ेगा फैसले के कागस पर मोहर तो लगानी ही पड़ेगी न वो अफसर ही नहीं आएगा यूग्राज चलिए हम आते हैं स्वराज उक के यूग्राज स्वराज के दरबार में सफाई देने के लिए चा रहे हैं आरती नहीं उतारेंगे आरती उतारूं फिर आप तो हर लड़ाई के पहले आरती उतारती हैं लेकिन ये लड़ाई कहा है लड़ाई तो है चरित रख की लड़ाई और सब लड़ाई एक और ये लड़ाई एक तरफ उस लड़ाई में हाथों में ढाल और तलवार होती है यहां संस्कारों की ढाल और इमानदारी की तलवार है अर्थी कीजिया वार अर्थी कीजिया वार यहां स्वी भवा असे रोते हुए यहां स्वी भवा असे रोते हुए लड़ने के लिए जाने वाले इंसान को हस्ते हस्ते विदा करना चाहिए महाराज सही सही जी हम आप परिशान हुए इसलिए आस्मान में घुमने से अच्छा सोचा आज आपसे मिल ही ले सही बहुत तैयारे के साथ निकले हैं बहुत सारे हत्यार लिए हैं ना साथ में तुम नहीं तो नहीं कैसे? यह क्या है? सत्या के बाग नाखून, नीतियों का भाला, न्याय की तलवार, प्रजा प्रेम की तोग, तत्व के तीर, कठोन पन की कटियार, हमारे बेटे पर हमला करने के लिए क्या-क्या लिया है आपने साथ में? सही हम और क्या वज़े थी कि आपने सोया रानी साहब को न्याय आसन पर बिठाया? वो करेगी? हमारे बेटे का न्याय? हम पर भरोसा रखिये आप पर विश्वास था, इसलिए खुशी से दुनिया छोड़ी आपके द्वारा दिये हुए वचनों पर हम निश्चिन थे लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि आप बाकी सबसे बंदे हुए है हमारे वचन को आप भूल गए नहीं सही, नहीं नहीं, फिर इतना बंदोबस्त करके आप दरबार में जाने के लिए निकल रहे हो आपको कोई पूछने वाला नहीं है इसलिए आज हम आपको एक सवाल करते हैं उसका आप हमें जवाब दीजी हमारे पेटे ऐसे हैं क्या नहीं सही, राली जी हमारे शम्भू बेटे कभी भी गलत बरताव नहीं कर सकते हैं इसलिए कहते हूं आप अपने शम्भू बेटे को पहचानते हों फिर क्यों उन्हें ऐसे अमनी परिक्षा देनी पड़ रही हैं हम पर विश्वास कीजिए हमारे अखंड कुमकुम पर? शम्भू बेटे के पिताश्री पर? या प्रजा के छत्रपदी जी पर? मतलब हमने छत्रपदी जी को देखा नहीं है हमने देखा है सिर्फ शम्भू बेटे के पिताश्री को शम्मू बेटे की उंगली पकड़कर उन्हें आगे ले जाने वाले पिता श्री सही उनकी उंगली हमने आज भी छोड़ी नहीं है पर आज वो उंगली छोड़ने के लिए छत्रपती जी आपको मजबूर कर रहे हैं सभी शस्र लेकर आज आप दरबार में जा रहे हैं पर उसी के साथ पिता के प्रेम को भी लेकर जाएए ये प्रेम आपको हमारे याद दिलाएगा इसलिए आज हम यहाँ आए हैं दरबार में छत्रपती जी के साथ शम्भू बेटे के पिता श्री भी होने चाहिए लेकिन एक बात ख्यान में रखिए हमारा जलाया हुआ दीपक है वो उसे हमेशा ही तूफानों में रखा गया है और तूफान के साथ लड़कर वो आगे आया है अब उसे बुझने मत दीजिए पिता के हाथों से उन्हें की चाया दीजिए ताकि वो इसी स्ने में शानती से जीते रहेंगे आप चाहिए आपको टोका माफ कर दीजिए राम राम पाटी राम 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 आज केले पर कैसे आना हुआ किले पे वैसे कोई काम नहीं है, लेकिन आज गुलाल भरके दो पैल गाड़िया लाया हूँ मैं. दो पैल गाड़ी गुलाल? एक बार यो राज, निर्दोष्ट साबित हो जाएं, तो पूरा राइगाड गुलाल से लाल कर दूँगा मैं, है कि नहीं? हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, आते हैं हम. सर, सेना पती हम मीर राव मोहिती मामा जी आ रहे हैं. मामा जी? उन्हें भी मालूम चल गया होगा. हमें सब मालूम पड़ गया है. लेकिन बाहर से, हमें बताया क्यों नहीं? हम क्या कोई पराय हैं? ऐसा नहीं है मामा जी, तो फिर रुकिए. पहले आशरवाद लेने दीजिये. अरे भगवान भी कभी किसी को प्रडाम करते हैं क्या? सुनिए, मेरी बात सुनिए. मुझे पराया क्यों समझा गया? मामा जी, हमने… आ, रुकिए. पहले नमस्कार करने दीजिये. मत कीजिये मामा जी. अब हम युवराज नहीं रहें. हमसे हमारे अधिकार छीन लिया हैं. ये जाकर किसी और को बताए? कह रहे हैं कि अधिकार छीन लिया है. इसका मतलब आग से कहा जाएं कि आप से आपका जलने का अधिकार छीन लिया है. आपको उचित लगता है क्या? नहीं. हमारी बेटी को तो हमें बताना चाहिए था ना? या फिर इल्जाम लगे तो हमें आप भूल गए? मामा जी, यहां तो बहुत कुछ हो गया है. महराज ने तो बात करना ही छोड़ दिया है. युवराज के लिए मेहल के दर्वाजे बंद कर दी गए हैं. हमें सब कुछ पता चल गया है. युवराज जी, जो सुने में आया है, उसमें आप जरूर भास गए हैं. भागा कर ले जा सकते हैं, क्या? अरे, कोई कुछ भागा कर ना ले जाए, इसलिए तो आप अपनी जान लगा देते हैं. पर ये बात ऐसे लोगों को समझ में आने वाली है, क्या? आप, आप निश्चिंत रहे. मैं देखता हूँ क्या करना है. मामा जी, अगर आप कुछ कहेंगे, तो पिताश्री कोई अच्छा नहीं लगेगा. फिर भी हम बोलेंगे. और कोई भी आकर इलजाम लगाएंगे, और ये न्याय करते बैठेंगे, क्या? मामा जी. युवराजी. जुराए हुए घोड़ों को कोई बारात में नहीं नचाता है. सच्चाई सामने आने पर, सब लोग बराबर भाग जाते हैं. आप जिन्ता मत कीजिए. बे फिक्र रहे. अब मैं आ गया हूँ ना? हम गोदावरी जी को किले पर लेके जाएंगे. किले पर? लेकिन केदर जी, हमने तो उसे… हाँ जी, मेरा मतलब है कि उनके पार्थे शरीर को किले पर लेकर जाएंगे. वो तो आपने पाचड के खेद में डालने के लिए बोला था ना? अब उसी पार्थे शरीर को किले पर लेकर जाएंगे. मतलब कि उसी जगा पर ही फैसला हो जाएगा लेकिन मालिक अरे मैं क्या कह रहा हूँ पार्थे शरीर को देखकर सारी बात का फैसला हो जाएगा और हमारी जाच भी नहीं होगी क्या लग रहा है आपको वो भी सची है गोदावरी के लाश किले पर पहुँचने के बाद ये उराज जी खताम भाईया जी आप चाब कर देखिये बात सुनने के लिए ही तो आए है हमने सोचा सुनी लेते हैं भाजे का फैसला बहुत सारी ओरतों को भगा कर ले जा रहे हैं बहुत सी लड़कियों को परिशान कर रहे हैं नहीं नहीं भाईया जी ऐसा नहीं है फिर कैसा है आप महरानी बन गई और आपका प्यार खादम हो गया इसलिए तो बेटे का फैसला करने के लिए आप बैठने वाली है राजा राम राजा का फैसला करना तो छोड़िये उसके बात तक होने नहीं देती हैं जमीन आसमान को एक कर देती है ना देखिए आखिर में उंगली उठे कि रही हम पर उंगलिया उठे की नहीं तो और क्या होगा क्यो चुप बैठी रही हैं क्यों नहीं विरोध किया आपने चुंचर मोहिते के खांदाथ से होने के बावजूद आप हाथ पर हाथ धरे बैठी हैं एक बिल को देखकर खरगोश जैसे छुप जाता है ना वैसी इस्तिती आपकी है बैया जी जा कर देखिए मैंने देखा है उनकी आँखों में कितनी मासूमियत है कितनी बे-गुनाही है महरानी जी सबूतों के बाद तो चुडों के मामलों में की जाती है निर्दोश के मामले में नहीं और उनके ओपर हिल्जाम लगाना मतलब भगवान पे हिल्जाम लगाना ऐसी मासूमियत उनमें बच्पन से ही है उनकी माँ का स्वर्गवास हो गया लेकिन जाते समय एक चीज उनके पास छोड़ कर चली गई जाहिए जाकर देखिए सरसेनपते की दलवार आज बहन के महल में चमक रही है महराजी को मेरा नमस्कार आप कब आए मेरे यहाँ आने की छोड़िये महराजी पर जो कुछ भी हो रहा है वो हमें बिल्कुल पसर नहीं आ रहे इलसाम है अमबर आओ आपके बहांजे पर रहेंगे पर उसका फैसला दरबार में क्यों हो रहा है स्वराज्य की वही रीती है सबको न्याय और एक जैसा शंभू राजा खुद को साबित कर दें कि वह निर्दोश है फिर से अपने पैर उपर खड़े हो जाए हम लकडी से आम का फूल गिरा देंगे और उस पर भाल आ जाए ऐसी उमीद करेंगे ये आपके अंदर की मामा की ममता बोल रही है हम भी राव बोलेगी माफ कीजिए महराजी पर ये प्यार आस्मान से आया है क्या आगरा मतुरा के जलते चूले में से परक कर ये प्यार आया है मेरे अंदर पर आखिर में वो है तो ममता ही और उसकी यहां कोई जगह नहीं कल की अच्छाई पर आज का तिन रायगर पर उगता नहीं है पर महराजी चलिए समय हो गया कहा है वो महाद्या यही है न वो यही है न वो क्या करी आप अले प्रबंदक की समभादी है तु यह न तु ही ने मेरे बेटे पर इल्जाम लगाए है न अब तीकते रहना तू नहीं तुझे अच्छे से सबक सिखाया तो कपूरवाल की धाराउन नाम नहीं है मेरा धाराबुवा भाला जी पंची आपके आगे हाथ जोड़ते हैं आप बीच में मताईए आपके मंतरी सामने आ गए तो मेरी मुसीबत पड़ जाएगी धाराबुवा शांत रहिए अजी ऐसे शांत रहने से ही इस तरह के लोग पैदा होते हैं खेट खराब भी हो जाते हैं और फसल भी हातों से निकल जाती है सुनिए धाराबुवा अभी न्यायदान शुरू होगा अजी कौन सा फैसला और ये नहीं समझा रहा माराजी ने कैसे भरोसा कर लिया अजी वहां नीचे पच्छाड में धर्मीका समाधी को क्या लग रहा होगा इसके बारे में सोचा तो होता मेरे बेटे सीदे सादे हैं सोने जैसे हैं गलती से भी बुरी तरफ से देखेंगे क्या नहीं लेकिन अगर ऐसे ही जहमेले करने होते तो 2-3 शादी नहीं कर लेते क्या वो कितने रिष्टे आये थे उनके लिए, कितने लड़किया आई थी, अरे मैं तो रिष्टे लेकर आई थी, तो हमसे कहा, मेरी येशु जी ही मेरी लक्षमी है, मुझे शादी नहीं करनी है, तेरी तो अप्षे ने में मुझे तो छोड़ों कि नहीं, अरे नहीं, मेरे प्रभु राम चंद्र हैं वो, होने दीचे फैसला, कहा जायेगा वो, चलिए, धारा भुआ दर्बार में चलिए, जाए अब, अंदर रख दीजे, यूराज, पाटेल, आप यहाँ, कोए का काम शुरू है न, हमारी द्यूई निदी प्राप्थ हुई आपको, जी यूराज, जल का संग्रह परियाप्थ हो जाना चाहिए, माँ बहनों की मुसीबत कम होनी चाहिए, यूराज, आज इतना बड़ा दिन, आज आप पर इतना बड़ा आरोप हुआ है, फिर भी आप रुके, दो पल हमसे बात की, धन्य हो गए यूराज, धन्य हो गए, पानी आते ही यूवरागी से चंगेरी लेकर जाहिए, अजी कुवे को पानी लग दी गया, पहले पानी का कलश लेकर आया हूँ, आपके पैर धोने, यूराज, पैरागी कीजिए, नहीं पाटल किले पर दो ही पैर धोने जैसे हैं, रानी मांके और पिताशरी के, पिताशरी कामकाजों में व्यस्त है, आप समाधी पर जाएए, जी वो तो होगा ही, लेकिन हमें आप ही के पैर धोने है, आप के पैर धोके पुन्य कमाना है, करो परात आगे, जब तक ये लोग हमारे साथ हैं, तब तक हमें कलंक ताक की क्यों परवा कर दिया हैं? खोष्यार, राजा दिराज महारार, राजा श्रिया विराजित, चक्रवुनमंडित, चत्रियकुलावतंस, हिंदू पधपात्षा, श्रीमान चत्रवति श्रीवाजी महारार, जगदम, लिए टीश को नियाए के सूतर को हाथों में ले लिया जाया, जी. जैसी आपके आगे निराजी पंतर आरोपी शंभु राजा को दर्बार में पेश कीजिए संभाजी राजा दर्बार में हाजिर हो झाल राजा जाजा प्रबार में हाजमी राजा प्याज़ आरोप। इस समय वो युवराज नहीं है और वो भी है वो युवराज दर्बार में हाजिर हो नियाय के कामकाज की शिरुवात करने की अनुमती चाहिए इजाज़त है नियाय शुरू होने से पहले शंभू रजा के गले में जो कौडियों की माला है वो उतार देनी चाहिए ये कौडियों की माला है आज ये हम आपको दे रहे हैं ध्यान रखिए इन कौडियों का महत वचानिये इज़त रखिएगा कोई भी अवसर आने दीजिये इस माला को कभी भी अपने से दूर मत कीजिये माफ कीजिये महाराजी हम माला नहीं उतारेंगे आपको उतारनी पड़ेगी आप भली हमारी गर्दन काट दीजिये भाएर ये माला नहीं उतरेगी मा जगदंबे के 64 तत्वों की 64 गौडियों की माला है वो सभी के सभी तत्व सही सलामत है यकिन कीजिए महराज रानी मा के आशरवाद से इसे आपके गले में पहना है अपमान रानी मा का हो रहा है रानी मा का अपमान? हम भोसले होने की ये आखरी निशानी थी सभी के अपमान रानी जी बहुत सोच बचार कर नयाय किया जाये जी महराज निराजी पंत नियाए के काम काजो की शुरुवात कीजी आरोप है शम्बूर राजा के खिलाफ निराजी पंत नियाएसन के सामने वो एक आरोपी बनकर खड़े हैं हमारे पुत्र बनकर नहीं आरोप पत्र रीतिरेवास से ही पढ़ी है जी आरोप है शम्बूर राजा पुत्र शिवाजी राजे भोश ले और फर्यादी केदार जी पुत्र निर्गांट शाहपुर कर शाहपुर के रहने वाले इन्होंने ऐसी फर्याद की है कि उनकी विवाहिता पत्नी सौभागेवती गोदावरी जी उने जबरदस्ती भगा कर ले जाया गया छिपा कर कबजे में रखा गया ऐसी फर्यादे फर्यादी ने जो आरोप लगाया है क्या आपको मन्जूर है शम्बू राजा हमें मन्जूर नहीं है हमें ये इल्जाम बिल्कुल भी मन्जूर नहीं है कोई भी आकर हम पर आकर आरोप लगा ये हमसे बरताष्ट नहीं होगा किसी को भगा कर ले जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता तो गोदावरी जी क्या खुद भाग कर गई है जी हाँ इससे पहले भी एक बर भाग कर गई ती आपके अथ्याचारों से परेशान होकर इसका एक तो सबूत आपके पास होगा ना सबूत सबूत नहीं है गुदावरी ने खुद हम से ये कहा था और हमें पूरा यकीन है कि गुदावरी जूट नहीं बोलेगी हमें पूरा विश्वास है उन पर पूरा विश्वास है ये विश्वास आपको कब आया गुदावरी जी का आपके महल में आना जाना शुरू हुआ तब ही से ना केदार बोलने से पहले सोचिये माफ कीजिए युवराजी ये केदार जी बोलते वक्त नहीं सोचता है पर बोलने से पहले सोच विचार करके बात करता है हमने उन पर अत्यचार किये इसके कोई तो सबूत होंगे नहीं मेरे पास बहुत सारे सबूत है गोदावरी जी आपके महल में आती जाती रहती थी आरोप हमारे बर्दाश्ट के बहार है इसके भी जाज परताल की जाएगी चपदाश जी जवाब देने के लिए सामने आईए जबाजी गोदावरी जी का शम्बू राजे के महल में आना जाना था जी आना जाना था पर तभी वो युवराज जी से मिलती थी मतलब सरकार ऐसे सवाल का जवाब वो कैसे दे सकती है वो तो नौकर है ना पर फिर भी देना पड़ेगा बोल ये चंपजी जवाब दीजिए जी में दर्वाजे के बाहर रहती हूँ ठीक है आप जाईए निराजी पंथ आपसे एक बात पूछू पूछिए गुदावरी का आपकी आँखों के सामने आना चाना होता था और इसी के बारे में आपने अन्ना जी पंथ से बात भी की थी सही है ना नहीं अगर हमसे कोई गल्दी हुई तो माफ कीजी जी हाँ मतलब पर वैसे राहू जी सोमना जी ने भी देखा था हाँ हाँ मतलब गुदावरी जी को महल में आते जाते वक्त मैंने देखा है पर मेरे हिसाब से वो युवरागी से बिलने आते जाती होंगी पताईए युवराज आपने तो एक भी सबूत नहीं दिया मैंने बहुत सारे सबूत दे दिये चाहिए तो और भी सबूत दे सकता हूँ मैं क्योंकि तब तक चालाकी तो शुरू हो गई था खामोश चालाक किसे कह रहे हैं अब आप ही बताईए सरकार युवराज जी को गुस्सा आ गया मतलब बीवी मेरी मैंने उन्हें चला कहा तो बुरा युवराज जी को लग रहा है इसकी वज़ा है एक दूसरे के लिए भावुकता सिर्फ गुदावरी नहीं बलकि किसी भी स्त्री के लिए ऐसे शब्दों का उप्योग किया ना तो हमें गुस्सा आएगा ही माँ कीजे महराज पर हमारी रानी मा के संसकार हम भूल नहीं सकते कभी नहीं उसी के साथ पराइस त्री को मा कहने का आदर्श हमारी आँखों के सामने है और हम निर्दोर्श साबित हो जाएं इसलिए किसी स्त्री के चरित्र पर कीचर उछाला जाएगा तो फिर ये फैसला हमें नहीं चाहिए मेरे भगवार मेरे सरकार फैसले से भाग जाने का पाहना है ये सुराज चका च्छाबा भागता नहीं है वो लड़ता है और एक बार अगर च्छाबा भिढ गया तो वो सिर से लेकर पाउं तक फार देता है सरकार मुझ पर दबाव डला जा रहा है सिना पती जी फर्यादी पर दबाव ना डाला जाए माफ कीजिए महरानी जी कावेरी जी गोदावरी जी को यवराजी के महल में बुलाने का संदेशा आपके घर आता था क्या ऐसा संदेश कभी आया नहीं सरकार मैं कहता हूँ संदेशा भेजने की जरूरत ही क्या थी पैर अपने आप ही जा रहे थे महल की ओर जादू ही कर दिया था गोदावरी जी पर यवराज ने यवराज भगवान है भगवान मतलब मैं राक्षास हूँ महाराने जी यॵराज के बारे में गलत बात ये कोई बोले मुझे पसंद नहीं अगर कुछ बोलना ही होगा तो मुझे बोले ये मन घड़त अलसाम हमें मनसूर नहीं है मन घड़त सरकार कोदावरी जी को ससुराल में ग्रहस्ती करनी नहीं थी बार बार वो रायगर पर ही चली जाती थी एक बार अगर वो माई के आ गई तो ससुराल में लोटने का नामी नहीं लेती थी और प्रशन सा ये वराज जी की बुद्धभूशन और जे क्या सा ये वराज के लिए राज जी विशेक के दिन गागागभट हमारे घर पर आय थी उनके पास थी बुद्धभूशन की प्रतिलिपी मैंने उसे पढ़ा मुझे बहुत अच्छा लगा मैंने उनसे मांगा तो उन्होंने मुझे नकल करने के लिए दिया और फिर मैं उसे पढ़ती ही रही ससुराल में भी कोई बाधा नहीं आए गोदावरी की ग्रहस्ती के बार में हमें कुछ भी मालूम नहीं है और हमें मालूम रही ऐसी कोई बज़े ही नहीं है हमने बुद्भुशन लिखा जरूर है किसी को अच्छा लगा तो उसने उसे याद कर लिया इसमें हमारा कोई दोश नहीं है प्रशंसा है और रही बात प्रशंसा की तो किसी ने गाली बद्वा देने से अच्छा प्रशंसा की इसकी खुशी है हमें पर सरकार ये बात प्रशंसा के बहुत आगे जा चुकी थी इसलिए तो युवराज जी मुझे स्वराज में नौकरी देना चाते थे चाहिए तो पूछ लीजे सुलनिश जी से क्या शंभू राजा ने कि एदार जी को स्वराज में नौकरी देने का प्रस्ताव रखा था क्या शंभू राजा ने कि एदार जी को स्वराज में नौकरी देने का प्रस्ताव रखा था जी महराजी लेकिन जमाय राजा ने उसे मना कर दिया क्योंकि मुझे उसी समय संदे हुआ था कि इसमें कुछ ना कुछ तो कड़बड जरूर है कुछ गड़बड नहीं है मैं इन्हें सुधरने का एक मौका देना चाहता था सुधरने के लिए मैं बिगड़ा ही कहा था बिगड़ी हुई थी युवराज जी की नजर सरकार गोदावरी को पास देखने की अरे चाल लाक इंसान ये क्या कुछ भी बोल रहे है युवराज जी के बारे में प्रभू राम चंद्र के अवतार है वो ऐसा कुछ बोलने से पहले आपके जबान कैसी नहीं कट गई धराओ जी मेरी जबान क्यों नहीं कटी ये हम बाद में देख लेंगे लेकिन दो मोती ज़रूर मिले थे युवराज जी से गुदावरी जी को जी यहां सरकार यही है वो मोती सरकार ये मोती गुदावरी जी ने कितने दिनों तक खुद के पास संभाल कर अखे विदे वो सके तो पूछ लीजे गुदावरी जी की मां से काविरी जी क्या आपको इन मोतीयों के बारे में कुछ पता है जी हां महारानी यह मोती गुदावरी के ही है यह मोती शंभुरा जैसे मिले थे मतलाब उनके द्वारा ही गुदावरी को मिले थे हम इन मोतीयों के बारे में विस्तरित रूप से बता सकते हैं आप कुल मुक्तियार हो इस न्याय प्रक्रिया में आपको आरोपिया फरेया दी इनके पक्ष में बोलने की इजाज़त नहीं है परन्तु हम निश्पक्ष होकर बात करेंगे ऐसे अगर होगा तो ही बात कीजिए अन्यता आरोपि की आप तरफदारी कर रही हो ऐसा थोड़ा भी अगर शक हुआ हमे तो आप से कुल मुक्तियार का ओदा चीन लिया जाएगा